हेलो दोस्तों, फाइनली OMG2 का ऑफिशियल ट्रेलर आ गया और इतने सारे कट पिट के बाद और इतने सारे controversy के बाद इसका ऑफिशियल ट्रेलर रिलीज कर दिया और ट्रेलर रिलीज करने से पहले इन्होंने पता नहीं क्या किया है कि मतलब ट्रेलर को चार बार रिलीज़ किया, मतलब कि एक दिन में ही चार बार ट्रेलर रिलीज़ किया, पहले दो घंटे बाद, फिर उसके बाद डिलीट करके फिर दो घंटे बाद, फिर डिलीट करके दो घंटे बाद। अब मुझे नहीं समझ आ रहा इसके मतलब ट्रेलर में क्या हेर फेर कर रहे हैं या फिर कुछ डायलॉग की प्रॉब्लम हो सकता है या फिर कुछ सीन ये छुपाना चाह रहे हैं। बट फाइनली इनका ट्रेलर आ चुका है और आप जाके देख सकते हैं। बट मानना पड़ेगा akshaykumar एंड उनकी टीम में जो OMG2 में काम कर चुके हैं उन्होंने काफ़ी ज़्यादा पापड़ बले। जिस हिसाब से इस मूवी पे controversy चल रही थी और जिस हिसाब से इसका प्लॉट था, स्टोरी था कि सेक्स एजुकेशन के मतलब रिलेट होगी, वो भी भगवान शिव के साथ कनेक्ट होने वाली है ये मूवी, तो ज़्यादातर controversy तो स्टार्ट हो ही गई थी क्योंकि इतना ज़्यादा मतलब सेंसिटिव टॉपिक उठाया था। बट उसके ऊपर से भी इन्होंने अपनी मूवी को मतलब पास करा लिया, यानी कि अब थिएटरों में रिलीज होने के लिए तैयार हो चुकी है। सेंसर बोर्ड ने पूरी कोशिश की है OMG2 के मेकर्स के ऊपर प्रेशर बनाने का और वो दिख भी रहा है। जिस हिसाब से उन्होंने कट लगाया कि 27 कट लगाए, आप सोच सकते हैं कि मूवी में अगर आप किसी मूवी के 27 कट लगा दें तो उस मूवी की स्टोरी मतलब रियल रह पाएगी कि नहीं, जो मतलब मूवी बताना चाह रही थी, एक्सप्रेस करना का चाह रही थी, वो मतलब दिखने को मिलेगा कि नहीं। अब तो ये मूवी आने के बाद पता लगेगा। सेंसर बोर्ड यहीं तक चुप नहीं रही, आखिरकार घुमा फिरा के उन्होंने टीजर को भी ए सर्टिफिकेट दिया, यानी कि एडल्ट देख सकते हैं। उसके अलावा ट्रेलर को यू एंड ए दोनों सर्टिफिकेट दिया और मूवी को भी उन्होंने घुमा फिरा कर ए सर्टिफिकेट दिया, यानी कि एडल्ट देख सकते हो। वो अलग बात है, ट्रेलर और टीजर दोनों जो कि youtube पे है तो कोई भी देख सकता है, कौन इसमें परमिशन लेने जाएगा कि एडल्ट लोग कहेंगे तो ही देखेगा। मेकर्स ने भी हाथ जोड़ लिए, भाई सेंसर बोर्ड क्या कर रहा है, मतलब कि 27 कट लगाने के बाद भी इन्होंने फिल्म को मतलब ए सर्टिफिकेट दिया, मतलब एडल्ट देख सकते हैं। उन्होंने कहा जैसे तैसे मतलब लेके वहाँ से निकल गए और आखिरकार मूवी को परमिशन मिल गया कि थिएटरों में लग सकती है, वो भी उसी दिन जिस दिन इसका रिलीजिंग डेट रखा गया। बात करूँ ट्रेलर के, ट्रेलर देखने से ये पता लग ही रहा है कि आखिरकार जो टीजर में छुपाया जा रहा है वो ट्रेलर में काफ़ी अच्छे से दिखाया जा रहा है, ताकि ऐसा ना हो कोई भी बंदा मतलब इसमें controversy का हिस्सा बने या फिर फिर कहे इसे बॉयकॉट या फिर कोई और चीज़ का मुद्दा सामने आए। इसलिए ट्रेलर के स्टार्टिंग में ही दिखाया जा रहा है जो शिव भगवान है वो नंदी भगवान को कहते हुए दिखाया जा रहा है कि हमारे भक्त के ऊपर कोई विपदा आ चुकी है, इसलिए हमारे शिव गण है उनमें से किसी को भेजो उस भक्त की मदद करने के लिए। इसलिए पहले क्लियर कर, कर दिया गया है, मतलब जो akshaykumar का लुक है उसमें दिखाया जा रहा है शंकर भगवान का, वो शंकर भगवान नहीं है, मतलब उनके द्वारा बनाए गए एक गण है, मतलब उनके द्वारा भेजे गए एक गण है। गण का मतलब ये होता है जो शंकर भगवान के मतलब काफ़ी नज़दीक रहते हैं, जैसे समझ लीजिए वहाँ पर मतलब कई लोग रहते हैं, जैसे जानवर हो गए या फिर उनके साथ कई राक्षस भी रहते हैं, अलग अजीबो अजीब मतलब पता ही है शंकर भगवान के आगे आगे पीछे कौन लोग चलते हैं। उसके अलावा आप समझ सकते हैं गणपति तो एक एग्जाम्पल है ही है। और यही कारण के बाद से मतलब सेंसर बोर्ड ने इस मूवी को पास भी किया है, मतलब सेंसर बोर्ड तो इसे छोड़ने वाली नहीं थी, जिस हिसाब से इसके ऊपर कट विट लगा रही थी और जिस हिसाब से इसे होल्ड करके रखा था। और जो ट्रेलर में देखने को मिल रहा है, जो कांतिलाल है उनके जो लड़का है जो स्कूल में पढ़ रहा है उसको कुछ गलत करते हुए पकड़ा गया है और उसकी जो गलती है वो पूरे स्कूल में फैल चुकी है, मतलब वायरल हो चुकी है। उसके अलावा जो गली मोहल्ले सब कुछ मतलब सब लोगों ने देख लिया, जिसकी वजह से मतलब कांतिलाल को भी काफ़ी शर्म लगता है। फिर काफ़ी देर मतलब सोचने के बाद फिर वो सोचते हैं कि आखिरकार गलती किसकी है। फिर जब पता लगता है गलती किसकी है, फिर वापस वो आके मतलब केस कर देते हैं मतलब कि जो स्कूल है उसके ऊपर ही। एंड ट्रेलर में देखने को मिल भी रहा है कि कैसे कांतिलाल खुद ही अपना केस लड़ भी रहे हैं और उस ऊपर से केस कर भी रहे हैं, उसके ऊपर से इन्होंने स्कूल के ऊपर भी केस कर दिया। और देखने को ये मिलेगा मतलब कि आखिरकार मूवी की स्टोरी में क्या मतलब छुपाया गया है जो कि सेक्स एजुकेशन से रिलेटेड होगा। वैसे ये मूवी अब काफ़ी इंटरेस्टिंग बन गई, जिस हिसाब से मतलब स्टार्टिंग इसका हुआ था, टीजर आ रहा था, काफ़ी दिन से मतलब होल्ड करके रखा था, क्योंकि मेकर्स इसको जैसा दिखाना चाह रहे थे वैसा देखने में दिखाने के लिए काफ़ी टाइम लग रहा है, क्योंकि ये मूवी रिलीज होने वाली थी मई में, बट डिले करते करते आखिरकार ये आ गई अगस्त में। और देखने को अभी ये मिलेगा स्टोरी मतलब क्या लोगों को कनेक्ट कर पाती है कि नहीं। वैसे काफ़ी हद तक कोशिश की गई है, मतलब जिस हिसाब से इसमें डायलॉग आ रहे हैं, मतलब कि हर चीज़ एकदम इंपैक्ट डाल रहा है, मतलब उतना हिसाब से नहीं डाल पा रहा है जितना कि पहले OMG में देखने को मिला था, बट जितना भी इसमें दिखाया जा रहा है क्योंकि सेंसिटिव टॉपिक है, क्योंकि आप सेक्स एजुकेशन से कुछ ऐसी बात कर रहे हैं तो आपको काफ़ी मतलब सोच समझ कर मतलब हर चीज़ प्रेजेंट करना होगा, ताकि अगर मीडिया मीडिया को भी गलत ना लगे और जो बच्चे मतलब बच्चे के अलावा जो मतलब एडल्ट देखने जाएंगे थिएटर में उनको भी बुरा ना लगे और ये एक इंस्पिरेशन बने, ना कि ऐसे एक controversy वाला हिस्सा बने। मुझे तो लगता है मेकर्स ने इतने मतलब काफ़ी मतलब हिम्मत की बात की है कि इतने सारे कट लगने के बाद और ये सब मतलब सर्टिफिकेट मिलने के बाद, ये सर्टिफिकेट मिलने के बाद मुझे मूवी को थिएटर में उतारा। चाहते तो OTT पर रिलीज़ कर सकते हैं, ज़्यादा तामझाम नहीं होता, बट लगता है उनके मतलब काफ़ी कॉन्फिडेंस है कि और मूवी में ऐसा टॉपिक भी है जो मतलब लोगों को पसंद आएगा और थिएटर में काफ़ी ज़्यादा मतलब ये चलने वाला है। इसलिए ये पहली मूवी बन गई थी जिसका ट्रेलर आने से ही पहले बुकिंग स्टार्ट हो गई थी। आप सोच नहीं सकते मतलब जितना ज़्यादा ये controversy में खींची चली जा रही थी उससे ज़्यादा ये एडवांस बुकिंग भी कर रही थी। तो आप सोच सकते हैं कि मूवी लगता है स्टार्टिंग तो ओपनिंग मतलब ओपनिंग जो होगी वो काफ़ी बेटर होगी। अब देखना यही है ग्यारह अगस्त को मूवी उतरने के बाद मतलब उस स्टोरी लाइन से कनेक्ट हो पाती है ऑडियंस से कि नहीं, जिस हिसाब से मतलब मेकर्स ने मतलब इसको लेके मतलब कंफर्म है और इतने सारे controversy के बाद भी इसको थिएटर में उतारा है। वैसे आपको क्या लगता है ये मूवी मतलब बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर पाएगी कि नहीं, या फिर controversy तक ही रह जाएगी? वैसे मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।